हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का GS crux में। आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Indian Circus के बारे में। तो लगभग 24 या 25 क्लासेस जो हैं हमने पीछे कर चुके हैं Art and Culture से रिलेटेड, और उसमें अलग-अलग जो है आर्ट फॉर्म को हमने पढ़ा, अलग-अलग कल्चर को पढ़ा, अलग-अलग आर्किटेक्चर्स को पढ़ा, और इसके बाद जो है हम इंडियन सिनेमा को देखेंगे। ये भी एक तरह का आर्ट है जो कि नाइनटीन सेंचुरी में जो है इसका ओरिजिन हुआ। अब Indian Circus के बारे में देखें तो ये जो है केरला में इसका जो है बर्थ प्लेस रहा। ये केरला से ही जो है इसकी शुरुआत हुई। Indian Circus की मैं बात कर रहा हूँ, इसकी शुरुआत जो है केरला से हुई। और ये एक ट्रेवलिंग कंपनी थी परफॉर्मर्स की, अलग-अलग जो है कला जानते थे जो परफॉर्म करते थे, और ये अलग-अलग जगहों पे जाके जो है ट्रेवल करते थे। जैसा आप इमेज में देख सकते हैं कि जो है किस प्रकार ये हाथी पे बैठ के जो है ये लोग करतब दिखा रहे हैं, या फिर जो है यहाँ अपने आप को किस शेप में जो है ये उल्टा करके लटका रखे हैं। तो ये जिम्नास्ट और जो है अलग-अलग मार्शल आर्ट के ट्रेंड स्टूडेंट होते हैं, जो कि एक स्कूल की तरह ही इनको भी ट्रेनिंग दी जाती है, और ये सर्कस जो है दिखाते हैं। अब क्रिएटर देखें सर्कस का तो वो थे विष्णुपंत। विष्णुपंत ने जो है इसे बनाया था, और इन्होंने एक स्कूल भी बनाया था चिरकारा, केरल में था ये, और सर्कस से रिलेटेड ही जो है एक, एक स्कूल जो है इन्होंने बनाया। और एक और व्यक्ति के बारे में हम देखें तो इनका नाम था किलेरी कुन्हीकनन। किलेरी कुन्हीकनन जो है इनको Father of Indian Circus कहते हैं। ये जो है किलेरी कुन्हीकनन जो है ये Indian Circus के फादर थे। और ये एक प्रोफेशन इनका देखें तो एक, एक ट्रेनर थे। किस चीज़ के ट्रेनर थे भाई? तो ये जो है मार्शल आर्ट जानते थे और जिम्नास्टिक के टीचर थे। तो जिम्नास्ट और जो है मार्शल आर्ट, ये दो चीज़ें जानते थे जिसकी ट्रेनिंग देते थे। और यही तो हम देखते हैं सर्कस में, जो कि ये आ, लोग जो है सर्कस में हमें दिखाते हैं। इंडिया का पहला जो है फर्स्ट सर्कस एकेडमी बनाया गया था केरल में, और ये जो है थलेसरे एक प्लेस है केरल में, वहाँ पे जो है सबसे पहले आ, इसको बनाया गया। और इसका ऑब्जेक्टिव यही था कि ये ट्रेनिंग प्रोवाइड करें, स्किल डेवलपमेंट करें। जैसे आजकल जो है हम देख रहे हैं कि स्किल को जो है डेवलपमेंट करने के लिए अलग-अलग जो है स्कीम्स आ रही हैं गवर्नमेंट की, वैसे ही जो है उस समय एक स्किल डेवलपमेंट का जो है एक जरिया था जिसके थ्रू जो है लोग अपना कमाते थे, जो है इनको अर्निंग का जो है एक माध्यम था। तो आज भी लोगों के अंदर जो है स्किल डेवलपमेंट कराया जा रहा है ताकि लोग कुछ सीखें और कुछ नया करें। तो ये भी ऑब्जेक्टिव था इस सर्कस का, ये जो ट्रेनिंग करना, ट्रेनिंग दिलाना इनको, और जो है इनके अंदर डेवलपमेंट कराना, उस मार्शल आर्ट या फिर जिम्नास्टिक को जो है इनको सिखाना ताकि ये परफॉर्म कर सकें और लोगों को जो है दिखाएं अपनी कला को। अच्छा, इसके डिक्लाइन के रीजंस क्या है भाई? सर्कस इंडस्ट्री क्यों बिल्कुल ख़त्म हो गई, अब जो है कहीं भी जो है हमें ये दिखता नहीं है सर्कस के बारे में। तो जो हमारी नेक्स्ट जनरेशन आई है ये सर्कस के तरफ इनका इंटरेस्ट नहीं रह गया है। सारी चीज़ें जो है अब डिजिटली मोबाइल फ़ोन पे हमें देखने को मिल रहा है। सारी चीज़ें जो है अब थ्री डी का ज़माना आ गया है, बिल्कुल जो है थ्री डी जो है पिक्चर्स हमें सामने आ रहे हैं। तो हमें हम जो है यहाँ इंडियन जो सर्कस है वहाँ जो है जाकर नहीं देखते हैं। तो इसलिए जो है नेक्स्ट जनरेशन की ये जो है आ, एक जो इच्छा थी कि जो है ये लोग सर्कस देखें वो ख़त्म हो गई। पुअर फाइनेंशियल परफॉर्मेंस, तो फाइनेंशियल जो है परफॉर्मेंस इनके ख़राब हुए। तीसरी चीज़ ये कि मिसकंसेप्शन ये बना कि सर्कस जो है ये चिल्ड्रंस के लिए है। चिल्ड्रंस के लिए जो है ये मिसकंसेप्शन था, ये चिल्ड्रंस के लिए नहीं था, ये सबके लिए था, एक इंटरटेनमेंट का पर्पज़ था। इंटरनेट इंटरटेनमेंट जो है यहाँ पर दिखाने वाले थे और जिस सर्कस में जो है इंटरनेट इंटरटेनमेंट के लिए बनाया गया था, बच्चों के लिए नहीं था। लेकिन बच्चों के लिए एक मिस मिसकंसेप्शन ये जुड़ा कि नहीं ये सिर्फ और सिर्फ जो है बच्चों के लिए ही है। कंपटीशन भी बढ़ गया है, सिनेमा वगैरह से जो है इनका कंपटीशन बढ़ा, तो इसलिए जो है ये बिल्कुल विलुप्त हो गए। अच्छा, ओल्ड एंड एक्सपीरियंस जो आर्टिस्ट थे वो जो है ख़त्म होने लगे धीरे धीरे। जो रियल टैलेंट था वो ख़त्म हुआ, एक्सटिंक्ट हुआ, जिसके कारण जो है ये सर्कस सर्वाइव नहीं कर पाया। आ, हमें क्या मेजर्स लेने चाहिए भाई सर्कस से related? Should promote as a career, career की तरह जो है सर्कस को प्रमोट करना चाहिए। और promotion of circus in tourism, tourism में भी जो है सर्कस को हमें प्रमोट करना चाहिए। तो ये जो है हमने देखा Indian Circus के बारे में। इससे रिलेटेड क्वेश्चन जो है आपको पूछे जा सकते हैं और जो है आप इसको बिल्कुल प्रिपेयर रहें। इस, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं तो आप जो है इसके आंसर कर सकते हैं। Okay, thank you.